हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. आज हम एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड एक मेडिकल प्रॉब्लम है लोगों को, उसके बारे में बात करेंगे। उसका कोई डायग्नोसिस क्लियरली नहीं बन पाता है, कोई लाइन ऑफ ट्रीटमेंट सेटल नहीं हो पाता है, लोगों को कुछ समझ नहीं आता है कि वो बीमारी क्यों हुई है। आ, लोग एक क्लिनिक से दूसरे क्लिनिक में, एक थेरेपी से दूसरी थेरेपी में स्विच ओवर करते हैं, परेशान रहते हैं और बहुत लॉट ऑफ मल्टीपल थॉट्स के साथ रहते हैं। आज हम बात करते हैं somatization की, दिमाग की बीमारी के शारीरिक लक्षण। आज हम ये बात करेंगे कि साइकोसोमेटिक प्रॉब्लम्स क्या हैं और दिमागी बीमारी के शारीरिक लक्षण क्या हैं। लोगों को होती दिमागी बीमारी है लेकिन वो उसको शारीरिक लक्षण के रूप में रिपोर्ट करते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग ऑलवेज एक कंप्लेंट करते हैं कि उनको अटैक आ जाएगा, उनके दिल की धड़कन बढ़ गई है, उनका दिल धड़क रहा है ज़ोर ज़ोर से। दिल तो सभी का धड़कता है, यदि दिल नहीं धड़केगा तो आप जीवित नहीं रह सकते। कई बार लोग कहते हैं कि उनके अंदर ऑक्सीजन नहीं जा रही है। इनफैक्ट यदि आप मेरे से पूछें तो ऑक्सीजन डायरेक्टली मेरे दिमाग में भी नहीं जा रही है। पहले ऑक्सीजन लंग्स में जाती है, फिर ब्लड में जाती है और ब्लड से फिर आपके दूसरे ऑर्गन्स में, ब्रेन में और दूसरी जगह जाती है। तो उनके पास बहुत सारे मिथ्स होते हैं, बहुत सारे डाउट्स होते हैं, बहुत सारी क्वेरीज होते हैं, बहुत सारा फियर होता है और वो रात दिन उनके साथ लगे रहते हैं। तो आपने जनरली देखा होगा कि ये वो पेशेंट होते हैं कि जिनको IBS का प्रॉब्लम होता है कई बारी, या अल्सर होता है, या एसिड की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स होती है। तो उनको होता तो DEPRESSION है, हो तो, होता उन्हें somatization है या उन्हें साइकोसोमेटिक प्रॉब्लम्स होती है, यानी उनकी जो सोचने की प्रक्रिया है, जो उनका सोचने का तरीका है, उसमें एक DEPRESSION है, उसमें बहुत सारे मल्टीपल थॉट्स हैं, उसके अंदर फियर है, लेकिन वो किसी ना किसी शारीरिक दुख दर्द से उसको रिपोर्ट करते हैं। जैसे कि IBS का पेशेंट आपको कई बार बोलेगा कि उसको आ, पेट में जख्म हो गए हैं, पेट में गोला सा बन गया है, पेट में बफरिंग होती है, मुझे कैंसर तो नहीं हो गया है, मुझे कोई गांठ तो नहीं बन गई है, मेरी आंतें तो नहीं कट गई हैं, कोई जख्म तो नहीं हो गया है अंदर। तो वो इस तरह की बातें करता रहता है और उस कारण देखा जाता है कि कंटिन्यूसली उसका वेट भी घटता है कई बारी और वेट बढ़ता नहीं है। लेकिन IBS भी देखा जाए तो कोई लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज़ नहीं है, इससे किसी की मृत्यु नहीं होती है और कोई इंसान इस बीमारी से डेथ नहीं होती है। कई बारी लो बीपी हो सकता है या थोड़ा बहुत फंक्शनल weakness हो सकती है, तो उसके पीछे आपकी सोचने की प्रक्रिया एक कारण होती है। दूसरे तरह के पेशेंट होते हैं कि जो कार्डियक या न्यूरो प्रॉब्लम्स के साथ आते हैं कि मेरा दिल ज़्यादा तेज़ धड़कता है या दिल धड़कना बंद हो गया है या अचानक मेरी धड़कन रुक गई है। वो रात को कई बार अचानक फील करते हैं कि उनकी धड़कन रुक गई है, बट ऐसा होता नहीं है, उन्हें ऐसा लगता है क्योंकि वो कंटिन्यूसली एक बार बार में सोच रहे होते हैं। मैं अब आपको एक somatization के पीछे एक फिजियोलॉजी थोड़ी सी बताने की कोशिश करता हूँ कि आपने देखा होगा कि यदि किसी इंसान को बहुत लंबे समय तक कोई शारीरिक बीमारी हो तो वो दिमागी रूप से भी बीमार हो जाता है। और यदि किसी इंसान को कोई दिमागी प्रॉब्लम हो, यानी उसकी थिंकिंग में नेगेटिविटी हो, एंजाइटी हो या DEPRESSION हो या फियर हो, तो कई बार देखेंगे कि वो कोई ना कोई शरीर की बीमारी के बारे में बात करने लग जाता है। जैसे कि दिल की बीमारी के बारे में वो कुछ समझेगा, कुछ पेट से संबंधित कुछ बातें बोलेगा, और वो नेगेटिविटी के कारण उस तरह की बीमारियों के बा, के, के बारे में वो यूट्यूब पर और सोशल मीडिया पे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पढ़ता भी रहता है, और उसके बाद वो जो उसके पास इंफॉर्मेशन आती है वो बहुत बड़ा ब्लास्ट करती है, वो बहुत ज़्यादा फियर क्रिएट करती है, वो बहुत ज़्यादा पैनिक क्रिएट करती है, वो बहुत ज़्यादा आपको फंक्शनल weakness की तरफ धकेलती है। तो ये सब इसके पीछे होता है। अब symptoms में जनरली मतलब भूख कम लगना, पेट में दर्द है, कमज़ोरी है, थकान है, बीपी लो हो गया है, वज़न नहीं बढ़ता है, आ, कुछ सीरियस प्रॉब्लम है, कुछ पता नहीं लग रहा है, इस तरह के symptoms के साथ पेशेंट आके रिपोर्ट करेगा। पेट दर्द है, शरीर कमज़ोर हो गया है और मुझे कुछ सीरियस बीमारी है, इस तरह की बा, बातें वो करता है। इसके पीछे कॉजेज़ में देखा जाए तो DEPRESSION है, ANXIETY है, लंबे समय तक किसी बीमारी का बने रहना है, सोशल एक्सपोजर की कमी है, नॉलेज की कमी है, डायग्नोसिस का नहीं बनना है, डॉक्टर का प्रॉपर एजुकेट ना करना भी एक रीज़न रहता है इसके पीछे। और कई बारी डॉक्टर्स प्रॉपरली डायग्नोस नहीं करते या प्रॉपरली मैसेजिंग नहीं करते, बताते नहीं हैं, तो पेशेंट एक कन्फ्यूजन में, एक डर में, एक फियर में बने रहता है। आ, उसके ये ही सॉर्ट ऑफ कॉजेज़ हैं। अल्सरेशन हो सकता है, IBS का केस हो सकता है, या गैस की एक प्रॉब्लम हो सकती है कंटिन्यूसली जो आपको गर्ड या रिफ्लेक्ट बना रहता है, उसके कारण भी आप उस तरह के somatization में फंस जाते हैं। या कोई भी बीमारी जो लगातार आपके शरीर में बनी रहती है, लाइक DEPRESSION हो सकता है, माइग्रेन हो सकता है, इंसोम्निया हो सकता है, मूड डिसऑर्डर हो सकता है, नेगेटिविटी कई बार हम बहुत कैरी करते हैं, या कोई भी कंटिन्यूसली स्ट्रेस यदि आपके साथ जुड़ा रहेगा तो आप somatization में फंस जाएंगे। कॉम्प्लिकेशंस में यही कॉम्प्लिकेशंस होती हैं कि आपको आ, किसी सेट ऑफ थेरेपी से फ़ायदा होता नहीं है, क्योंकि आप राइट थेरेपी नहीं ले रहे होते हैं। क्योंकि इसमें मैनेजमेंट में सबसे बड़ी चीज़ यही है कि आपको मेडिसिन मैनेजमेंट के साथ काउंसलिंग के लिए जाना होगा। काउंसलिंग के लिए जाने से मतलब है कि आपको अपनी क्वेरीज़ को रखना होगा, क्वेरीज़ को शांत करना होगा, उसके आंसर ढूंढने होंगे, जो कि आपको एक काउंसलर, प्रोफेशनल काउंसलर ही दे सकता है। और आपको मिथ से, डाउट से, फियर से बाहर निकलना होगा। जो गाइडेंस आपका फिजिशियन और काउंसलर देता है उसको फॉलो करना होगा, एक टाइम टेबल बनाना होगा, तो फिर ये सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी। पॉजिटिव मोटिवेशन से मतलब पॉजिटिविटी आप अपने को आपको फीड करनी होगी, कंटिन्यूसली आपको अपने को सपोर्ट देना होगा पॉजिटिविटी का, कंटिन्यूसली आपको रेगुलर व्यायाम करें, रेगुलर वॉकिंग करें, टाइम से खाना खाएं, प्रॉपर अच्छी नींद लें और पॉजिटिविटी के साथ लाइफ जिएं, तो आप somatization से बच सकते हैं, साइकोसोमेटिक प्रॉब्लम से बच सकते हैं। और यदि आपको कुछ IBS या DEPRESSION या ANXIETY है तो आप उससे भी रिकवर कर सकते हैं। CBT and the counselling is directly और indirectly very much helpful to recover from the somatization. तो ये एक प्रॉपर रहेगा सेट ऑफ इन्वेस्टिगेशन का तरीका और एक अप्रोच रहेगा मेडिकली आपको कि आप उससे ठीक हो जाएंगे। Thank you very much and take care yourself.